Hello guys, I am Garima and welcome to my channel Garima's Care and Share जहाँ पे हम Health से Related Problems और उनके Solutions के बारे में बात करते हैं आज मैं आप से बात कने वाली हूँ मेरा बहुत फेवरेट टॉपिक What's in my Hospital Bag for Delivery? So Delivery एक ऐसी चीज है जो कि Spontaneous है, हमें पता नहीं चलता है कि कब होने वाला है Expected Date जरूर दी जाती है लेकिन Majority Time या तो पहले हो जाता है बेबी या तो बाद में हो जाता है तो उसके लिए आपको Preparation करनी पड़ती है तो चलिए शुरू करते हैं, ये सारा Experience जो है वो मेरा Personal है और बहुत ज़दा Helpful है तो मैं आपको भी बताना चाहती हूँ कि फटा फटा आप एक Quick Checklist Follow कीजिए सारी चीज़े Pack करिए और Tension Free Delivery के लिए Ready हो जाईए तो चलिए शुरू करते हैं हम लोगों को Hospital Backpacking के लिए तीन इससे में Packing शुरू करनी है पहला है बेबी के लिए, सेकेंड है Mother के लिए और थर्ड है Caregiver के लिए Caregiver मतलब जो आपके साथ ऑस्पिटर में रहने वाला है तो बेबी की सीरीज के लिए Packing के लिए चलिए शुरू करते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ लेना है तो सबसे पहले आपको कपड़े लेने हैं कपड़े आप अगर दोनु जेंडर्स के लोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा बिकाज हमें पता नहीं होता है कि क्या होने वादा है तो मैंने भी थोड़े कपड़े बॉइस के और थोड़े कपड़े गर्ल्स के इसे खरीद के रखे हुए थे at least 7-8 खरीद देंगे तो बहुत अच्छा होगा बाद में आप अपने पसंद से ले सकते नेक्स्ट है नैपीज और डाइपर्स तो नैपीज और डाइपर्स बहुत जड़ा लगते है विकोज न्यूबॉर्न बेबी काफी जल्दी सुसू और पॉटी करते है तो दिन में कम से कम 10-12 तो दिन में लगी जाती है तो मुझे ऐसा लगता है कि आप 20-30 पहले से ही रेडी करके लग लो और डाइपर्स आपको जो भी ब्रांड ऐसा लगता है अगर ब्रांड के बारे में इंफोर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमें सेक्शन में बता हो मैं उसके बारे में डिस्क्राइब करूँ कि कौन सा मैपस का भी पैकट आप लेके रख सकते हो यह साइजस में अवेलिबल होते है तो चोटे बेबी के लिए इंफेंट साइज वाला होता है एक्सस साइज वो आप यूज कर सकते हो next boom अगर आपको चाहिए तो आप मुझे बताइए मैं उसके पर एक particular वीडियो उपको बना के बता सकते हो Next है Bips ये उसलिए चाहिए बिकाज जब भी बच्चों को हम feeding कराते है तो अगर हमने उनको burp नहीं दिलाई, डकार नहीं दिलाई तो वो जो सारा material होता है वो vomit कर देते बहार तो उससे हमारे भी कपड़े खराब हो जाते हैं और बेबी के भी कपड़े काफी खराब हो जाते हैं तो बेटर है कि आप उसे विप्स यूज करिए तो ये भी आप थोड़े से मगा के रख सकते हो At least 5-6 मगा लो sufficient हो जाएगा Next है Blankets Blankets इसलिए important है इसका कोई सीजन से रोल नहीं है बेबी को, न्यूबर्न बेबी को हमें थोड़ा सा वांप रखना ही पड़ता है मुझे तो ऐसा लगता है कि ब्लांकिट ज़रूरी है रखना At least 2 Blankets आप ले सकते हो Alternate आप उसको चेंज कर सकते हो ज्यादा लेना है तो भी आपकी मर्जी है ले सकते समें कोई इस्यू नहीं है लेकिन एक बात इंपोर्टन चीज है फिर Cap है विकाज उनके head को कवर रखना जरूरी होता है तो Cap मुझे लगता है कि आप Cotton की Cap लोगे तो अच्छा होगा विलन Cap का थोड़ा सा कभी-कभी फैबरिक रख हो जाता है Cotton में ज्यादा रेकमेंट करूंगी Cotton की आप ले सकते हो Next is Mittens मतलब Hand Gloves ये भी Cotton के ज्यादा बेटर रहते है ये बेबी के हाथ को प्रेवेंट करने के लिए रहता है तंडी बगेरे सा बचाने में बेटर है कि आप एक बन्यान उनको अंदर पहना दो उसके उपर कोई भी कपड़े पहना तो उनको कोई भी ऐलर्जी वगरे कोई रेक्शन से बच्जा होगे तो मुझे ये लगता है कि ये वेस ज़रूर से लेना चाहिए और साइज इसका भी सेम इंफेंट साइज मिलता है मार्केट में आप ले सकते हो पेज सॉक्स, स्वेटर, नापकिन बहुत इपॉर्टन है सॉक्स आपको काफी लगेंगे कम से कम 6-7 रख लो विकाज नुवान बेबी होता है काफी बार वो सुसू करता है तो बार-बार आपको सॉक्स भी चेंज करने पड़ते है तो बेटर है कि आप सॉक्स भी 7-8 वराइटी के रख लो स्वेटर के लिए मैं बोलूँगी सीजनल के हिसाब से मत जो स्वेटर एक्चली में काम आता ही है चाहे सर्दी हो या नहीं हो तो स्वेटर का मैं रेकमेंड करूंगी कि आप सामने फ्रंट बटन वाले स्वेटर अगर लेंगे तो बेटर रहेंगा इसको आप दो टाइप में डिवाइट कर लो एक रखो हाफ स्लीव वाला और एक फुल स्लीव वाला तो जोनो जिस मौसम के अपको करना है वैसे आप स्वेटर को पहना सकते हो लेकिन फ्रंट बटन सबसे इंपोर्टन है नापकिन्स को भी दो टाइप में डिवाइट कर लो एक रखो बेबी के सिफ माउथ क्लीन करने के लिए और एक उसकी बॉड़ी को क्लीन करने के लिए तो नापकिन्स का भी आप सेट बना सकते हो उसको कलर कॉडिनेशन के कर सकते हो एक लाइट कलर समझ लो माउथ के लिए तो डाक कलर या कोई प्रिंट डिफरेंट ले सकते हो वो आपकी चोईज है रबर शीट सबसे इंपोर्टन है बिकाज सुसू करते हैं तो सारा बैट वगेरा खराब हो जाता है तो रबर शीट के लिए आप ऐसा कर सकते हो कि एक डबल बैट की ले सकते हो या सिगल बैट की ले सकते हो और छोटी वाली जो रहती है वो दो आप ले सकते हो मैंने भी यूज़ किया था मैंने 120 ml की आंटी कॉलिक वाली जो निपल्स होती है वो वाली बॉर्टल लिया था सो यह आपके ओपर डिपेंड करता है कि आपको यह चाहिए या नहीं चाहिए अब हम बात करने वाले हैं baby essentials के बारे में तो उसमें सबसे पहला है formula milk यह starting में जैसे ही newborn baby होता है तो उसे formula milk की दिया जाता है तो यह आपका doctor prescribe करता है काफी brands में available है लेकिन एक particular brand है जो मैं अभी तक का use कर रही हूँ मेरी daughter अभी 12 months की है लेकिन वो काफी helpful है तो मैं आपको बता सकती हूँ आप मुझे comment section में बताइए इसके बारे में मैं आपको information दे सकती हूँ next है diaper rash cream काफी लोग diapers पैनाते हैं बच्चे को तो उन्हें rashes आने लग जाते हैं तो diaper rash cream भी आप अगर पहले से लेंगे तो अच्छा है बाद में भी ले सकते हूँ कोई compassion नहीं है फिर जो next चीजे हैं यह सारी baby care के लिए हमें लगेंगी जो है soap, powder, baby oil, shampoo, nail cutter सबसे important है because newborn baby की nails काफी जल्दी grow होने लग जाते है in fact weekly आपको उनके nails कट करना पड़ता है तो nail cutter भी आप पहले से लेके रख लीजे next सबसे important है wet wipes wet wipes actually काफी चीजों के लिए काम आता है सारी चीजे पोचने के लिए साफ करने के लिए या कुछ नीचे गिरता है तो मुझे तो wet wipes काफी helpful लगी है तो wet wipes का भी packet आप लाके रख लीजे बहुत useful रहेगा फिर cotton है cotton सबसे important है बेबी को wipe करने के लिए cleaning purposes के लिए जब वो potty वगरा करते है तो आप हलके से पानी में डिप करो गरम पानी में हलका गरम पानी में और cotton से आप उसको क्लीन कर सकते हो तो cotton भी बहुत जरूरी है पहले से लाके रख लेना फिर डेटॉल तो सबसे important है बिकाज हम सारी बेबी प्रोड़क्स जो भी चीजे से सबको wash करने में अटलीस थोड़ा सा डेटॉल डाल देंगे तो वो डिसिंफेक्टेंट का काम करता है तो डेटॉल तो मस्ट होना चाहिए फिर अगर आप फीडिंग बॉटल यूज कर रहे हो तो आपको बॉटल वशिंग के ब्रशेस भी लगेंगे तो ब्रशेस भी आप रख सकते हो अगर आपने बॉटल लिया है तो सैनिटाइजर सबसे important है बहार से सब लोग आते हैं बेबी से मिलने तो आपको पता नहीं है कि उनकी हैंड आइजन कितनी अच्छी है किती नहीं है और वो कहां से आ रहे है तो एटलीस सैनिटाइजर आप लेके रखो ताकि जब भी कोई आए आपके कमरे में आपसे बेबी से मिलने तो एटलीस उनके हैंड क्लीन हो अगर वापकी बेबी को टच करते हैं कोई बैक्टेरिया वाइरस बबेबी में ट्रांसवर नहीं होंगे फिर नेक्स्टे प्लास्टिक क्लोथ हैंगर्स ये अक्चली बहुत इंपोर्टेंट होते हैं पिकास बच्चों के बहुत सारे कपड़े होते हैं तो जो हैंगर्स होते हैं इसमें जो क्लिप्स लगी रहती है तो उसमें हम एक हैंगर में काफी सारे कपड़े एक ही जगह पर हम दोग सुखा सकते हैं circle square rectangle shapes में available होता है market में तो यह बहुत important है actually आप लाएंगे तो बहुत helpful रहेगा फिर last मैं बात करने वाली हूँ rattles your squeezy toy अगर आपको चाहिए तो आप ला सकते हूँ बच्चे को थोड़ा entertain करने के लिए या थोड़ा उसका mind divert करने के लिए यह भी आप ले सकते हो optional है आपके उपर depend करता है अब बारी है mother के लिए आपको क्या pack करना है so new momies get ready तो सबसे पहले है loose clothing तो जो भी आपका size अभी currently pregnancy में आपने weight gain किया रहता है तो उससे आप एक size ज़्यादा के कपड़े ले लो क्योंकि delivery होती है अगर cesarean है तो stitches बगे रहते है तो अगर आपको चाहिए आपको लगता है कि inconvenient है तो अगर आप एक size बड़ा ले ले लेंगे तो वो हमेशा बेटर रहेगा तो आप loose clothing ले ले लिजए आपको जो भी चाहिए फिर second है पांटी के बारे में तो यह भी मैं recommend करूँगी कि आप एक size large ले लो आपकी present size से because जब stitches बगेरा लगते है और पटी लगती है उसके अपर मेरा cesarean हुआ है तो इसलिए मैं specifically आपको cesarean का भी बता रहे हूँ तो अगर आप एक size बड़ा लेंगे तो वह better होता है आपको एकदम tight नहीं लगता है तो I would highly recommend one size larger फिर next है feeding bra तो actually मुझे तो यह ज़्यादा convenient नहीं लगी थी आप normal भी use कर सकते हो और इसमें भी same funda कि आप size बड़ा ले लिजए जो आपका current चल रहा हूँ सॉक सबसे important है because जब भी surgery होती है उसके बाद में हम लोगों को सॉक्स जरूर से पहना आ जाता है थंडी से बचने के लिए तो अच्छे soft socks आपको चाहिए तो ankle length ले लो या full knee length ले लिए चो आपको convenient लगे वो आप ले सकते है प्लीज बूलिये मत फिर है scarves head cover करने के लिए because कभी-कभी थंडी जादा होती है कभी AC चलता रहता है तो scarves actually head आपका अच्छे से cover हो जाए इसलिए फिर shawl अगर आपको चाहिए तो अगर थंडी के time में delivery है तो shawl अगर आपको लगता है अगर नॉर्मल है तो ऐसे भी आप इक stole ले सकते हो just cover करने के लिए सबसे important है cotton ear cover करने के लिए अगर आपका scarves shawl अगर कुछ use नहीं करना है अगर बहुत जाद आपको यह पसंद नहीं है तो at least cotton आप कान में डाल के रख सकते हो मैंने भी actually यही किया था delivery होती है तो hospital से मिलते है napkins वगेरा सब चीज है लेकिन बाद में आपको अपने use करने पड़ते हैं तो main time पे ऐसे hafazardly परशानी ना हो इसलिए आप पहले से ही वो ले की रख लो फिर lower pyjama जो भी आपको चाहिए अगर आप गाउन पहनते हो तो आप gown रख लो top पट सब चीज loose ले लो थोड़ी सी daily ले लो आपके लिए बहुत जादा convenient होगी mother की list तो unlimited है आपको काफी चीज़े लगती है जो आपको लगता होगा कि packing कर सकते हैं अगर मैं इसमें से कोई चीज मिस कर रही हूँ तो आप मुझे comment section में वो भी बता सकते हो कि मैंने क्या miss किया है जो आपके लिए important था अभी next हम बात करने वाले है nipple pads के बारे में यह actually है कि जब mother का milk काफी produce होना शुरू हो जाता है और baby बराबर से पी नहीं पाता है या बराबर time पे पी नहीं पाता है तो milk discharge होना शुरू हो जाता है जिसके कारण कपड़े खराब हो जाते है और कपड़ों में stain आ जाता है तो उससे prevent करने के लिए nipple pads is a must item next है breast pumps तो same जब females को milk produce होना शुरू हो जाता है और baby अगर पी नहीं पाता है सक नहीं कर पाता है तो यह दोनों चीज़े साथ में work करती है next में सबसे important आपको बोलूँगी slippers प्लीज सिंपल anti slippery slippers ले लो क्योंकि हॉस्पिटल में fancy चपले वगेरा delivery के बाद में कोई काम की नहीं है slippers better रहेंगा आपको at least short word गिरना या पैर में लचकाने के chances कम रहेंगे अब यह जो में next items बताने वाली हुए पूरे optional है लेकिन मेरे लिए बहुत important थे तो इसलिए मैंने इसे भी add-on किया है तो सबसे पहला है body lotions because skin dry होने लग जाती है surgery के बाद में या अगर आपकी normal delivery है तो skin थोड़ी सी dry लगने जाती है तो better रेके आप उसको rehydrate करते रहो तो एक body lotion or moisturizer आप अपने choice का ले सकते हो lip balms भी बहुत ज़रूरी है because मेरे personal experience में मेरी surgeries के time पे मेरी lips बहुत dry होने शुरू हो गेते तो एक अजीब सा लगता है तो उसके लिए lip balm है तो आपके लिए काफी help हो रहेंगा फिर लोग आपसे मिलने आते है personally जब बेबी होता है काफी लोग visit करते है तो at least आपने अच्छा दिखना चाहिए तो at least hair comb, powder थोड़ा सा तो आप अपने पास रख सकते हो फिर सबसे important है camera ताके आपके baby के सारे precious movement आप capture कर सको और उसके day to day सारी activities को आप capture कर सको तो camera को please मत भूलिये और lastly mobile and charger जिसके बिना तो almost आजकर लोगों का रहना ही नहीं हो पाता है तो please उसको भी मत भूलो mostly लोग mobile रख देते बर charger बूल जाते so यह सारी चीजे है mother के लिए baby की packing, mother की packing तो सबसे important है लेकिन caregiver की packing भी बहुत important होती है because जो आत्मी या जो आपका partner है, जो आपकी care करने वाला है, मेरे case में मेरी mother थी तो उसके लिए भी कपड़े रखना बहुत important है क्योंकि सारा काम उनी के उपर में आ जाता है तो वो overloaded होते तो इसलिए उनकी भी packing अगर आप पहले से करके रखोगे तो आपके लिए बहुत other helpful होगा सबसे main है उनके कपड़े तो आपकी caregiver के कपड़े at least 3-4 pair रख लो क्योंकि hospital में 3-4 दिन रहना परता है अगर sezerian है तो normal delivery में 2 दिन mostly रखते है so depend करता है every hospitals की policies के accordingly कि वो कितने देर hospitalized करते है उसे साब से आपने कपड़े रख लेने चाहिए bedsheet optional है काफी लोगों को hospital की bedsheet पसंद नहीं मुझे भी खास करके पसंद नहीं थी तो मैंने अपनी bedsheet carry किया होगा था अब जो सारी चीज है में आपको लगती है तो उसके बारे में भी आपसे बात करूँगी पहला है spoons काफी जब baby को feeding कराना पड़ता है तो spoons से उसको feed कराया जाता है तो एक कटोरी और spoon तो ज़रूर से रखिए ज्यादा रखेंगे तो भी कोई problem नहीं बोल्स रखिए खाना खाने के लिए आपके खुद के लिए भी और बच्चे के लिए भी काम आ जाता है cups and glasses, चाय, पानी सब पीने के लिए आपको लगता है thermos दो ज़रूर से रखो एक रखो पानी के लिए क्योंकि मदर को गरम पानी दिया जाता है कुन-कुना वाला तो एक थर्बस में वो स्टोर हो जाता है और एक आप बेबी के लिए रखो बेबी के मिल्क के लिए next है plates, knife, scissor ये scissor वगरा सब कुछ अगर काटना है कई packets होते है जिसको आपको काटना है तो scissor at least रहेंगा तो handy हो जाता है फिर next चीज़े है soap, scissor, bathing, clothing, utensils के लिए तो starting में बेबी जब potty वगरा करता है तो वहां पे जो caregivers होते है जो आया मौशी वगरा होती है वो लोग उसको cleaning करती है तो उनको लगता है तो अगर आप carry करो तो बेटर है तो यह miss ना करो इसलिए मैंने डाला है मैंने भी actually सब चीज़ लेके गई हुई थी तो इसलिए मैंने भी add-on किया है कि आप इसको use कर सकते हो फिर hand wash तो आपको लगेगा और थोड़े से snacks और biscuit रख लो कि आपके caregiver को भी कामा सकते है आपको भी कामा सकते है अगर आप hospital में भूक के हो जाते हो और अगर आपका टिफिन आने में लेट हो गया है तो at least आप यह सब चीज़ कर सकते हो अच्छा काफी hospitals होते हैं जहां पर ही सारी चीज़ अलाउड नहीं होती है तो आप अपने doctor और hospital से एक बार चीज़ अलाउड है कितनी नहीं है कई जगाओ पर खाना वगरा वो सब खुझ से देते तो प्लीज वो policies आप एक बार चेक कर लीजे उस हिसाब से आप अपनी packing कीजिए बेबी सीरीज का यह मेरा पहला topic ता आगे और बहुत सारे topics है जो मैं बनाने वाली हूँ अगर आपको उसके बारे में information चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा सब्सक्राइब करना पड़ेगा आज का topic आपको कैसा लगा है प्लीज मुझे बताईए और कोई doubt है तो मुझे comment section में message कीजिए I will definitely try to solve it and thank you so much guys आपने मेरे पुराने जो वीडियो से थे उनको इतना ज़्यादा appreciate किया है I am really thankful to you and stay tuned to my channel thank you so much, take care, see you soon